नमस्कार मैं हूँ दमिन्ना और आप सब देख रहे हैं T.W.T. News 24 एक जुलाई सांसद में हुआ कुछ ऐसा जो आज के इतिहास में पहले कभी न हुआ जिहां विपक्ष नेता के द्वारा दिखाया गया एक दरपण था जिहां मैं बात किर रही हूँ राहुल गांधी की जिन्होंने एक जुलाई में सांसद में एक आधी से ले आई जिसकी वजह से प्रधान मंत्री नरेन मोदी अपनी जगह से उठ खड़े होने पर मजबूर कर दिया जिहां राहुल गांधी विपक्ष को गेरते रहे और विपक्ष नेता अपनी जगह पर खड़े होते रहे लेकिन उपो रोक नहीं सके यह पहली बार हुआ जब पीम नरेन मोदी नेता परित पक्ष को हर तरह से चुप कराने की कोशिश करते रहे नरेन मोदी ने कहा कि संपूर हिंदू समाज को हिंसक कहना बेहद गंभीर बात है हलागि राहुल गांधी ने तत्काल प्रधान मंत्री पर हमला बोला उन्होंने कहा कि बाचपा संपूर हिंदू समाज नहीं हो सकती है नरेन मोदी जी संपूर हिंदू समाज नहीं हो सकता है अगला अरक्षन संपूर हिंदू समाज नहीं हो सकता है इसके बावजूद भी उन्होंने भाचपा पर हमले बंद नहीं किये और लगातार सरकार की नीतियों के खिलाब बोलते ही रहे इससे पहले राहुल गान्दी ने भगवान शिव का चित्र दिखाते हुए कुछ कहना चाहते ही थे कि अच्छानक अध्यक्ष्णु उन्हें टोका तो राहुल गांदी ने सवाल किया क्या भगवान शिव के चित्र को नहीं दिखा सकता भगवान शिव अभे मुद्रा में होते हैं अहिंसा की बात की दर मिटाने की बात की और कहा कि डरो मत डराओ मत अभे मुद्रा का मतलब है कि डरो नहीं इसे दरान संसद में कुछ ऐसा देखने अलग मिला जो आमतर पर नहीं होता है राहुल गांधी दोरा हिंसक कहने पर प्रदानमंद्री खुद पर काबू नहीं रख सके और तुरंट अपनी जगे से उट खड़े हुए और सांसत के सामने अपनी आपत्ती दर्ज कराते राहुल गांधी से भाचपा और सरकार पर हमला बोलते हुए कहा हिंदुत दर, नफरत और चूट फैलाने के लिए नहीं है लेकिन खुद को हिंदुत कहने वाले 24 गंटा हिंसा और नफरत फैलाने के काम करते रहते हैं। कड़वी बोली सांसदों में गूंजती ही रहेगी राहुल गांधी ने डरने से मना किया है और बीजेपी ने डरते हुए लोगों को अपने पक्ष रखने तो अब देखते हैं कि आगे क्या क्या राहुल गांधी सांसद में करने वाले हैं राहुल गांधी की कई बातों को दबा दिया जा रहा है जिसमें वह बार बार अपील कर रहे हैं कि बेरी बातों को काटा ना चाहे उस पर गौर फरमाया जाए तब आने वारा समाई बताएगा कि राहुल गांधी कितने दिनों तक सांसर में दिखाए देते हैं हमें कमेंट्स